चुनाव आयोग ने 16 मार्च को चुनावी विगुल बजा दिया है इस बार भी 7 चरणों में आम चुनाव करवाए जाएंगे जबकि 4 जून को रिजल्ट की घोशना होगी पहले फेज की वोटिंग 19 अप्रायल दूसरे फेज की वोटिंग 26 अप्रायल 7 माई को 3 फेज 13 माई को 4 फेज 20 माई को 5 फेज 25 माई को 6 फेज और 1 जून को 7 चरण के लिए वोटिंग होगी दरसल मुख चुनाव आयक्त राजीव कुमार ने प्रेस कॉन्फरेंस को संबोधित करते हुए कहा कि चुनाव का पर्व देश का पर्व है आगी उन्होंने बताया कि इस बार 96.8 करोड वोटर्स वोट डालने जा रहे हैं यानि कि करीब 97 करोड लोग सभा चुनाव में वोट डालेंगे आगामी लोग सभा चुनाव में करीब 1.8 करोड वोटर्स ऐसे हैं जो पहली बार किसी चुनाव में वोट डालने वाले हैं इसके अलावा 20 से 29 साल की उम्र के बीच के वोटर्स की संख्या 19.47 करोड है चुनाव आयव ने बताया कि जिन उम्मीद्वारों के आपराधिक रिकॉर्ड हैं उन्हें तीन बार इसके जानकारी देते हुए इस्तिहार देना होगा कुल मतदाताओं में 49.7 करोड पूरुष 47.1 करोड महिलाएं 48.000 ट्रांसजेंडर शामिल हैं चुनाव आयव के आकड़ी का नुसार देश भर में मतदाता लिंगा नुपात 948 है 12 राज्यों और केंदर शासित प्रदेशों में पूरुष मतदाताओं के तुल्ला में महिला मतदातों की संख्या अधिक है मुख चुनाव आयुक्त राज्यों कुमार ने बताया कि हमारी मतदाता सूची में 85 साल से अधिक उम्र के 82 लाख और 100 साल से अधिक उम्र के 2.18 लाख मतदाता शामिल है चुनाव आयुक्त ने चुनाव के दोरान फेक न्यूज फैलाए जाने पर भी चिंता जताई है इस दोरान सोशल मेडिया पर भी काफी नजर रहेगी और फेक न्यूज फैलाने वालों के खिलाफ कारवाई भी की जाएगी मुख्य चुनाव आयुक्त ने इस दोरान कुछ पंक्तियां भी सुनाई जिसकी शुरुआत थी जूट के बाजार में रौनक बहुत है मगर ये बुलबुला है मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने कहा कि हम देश को वास्तों में उत्सो पूर्ण लोक तांत्रिक माहौल देने के लिए प्रतिबद्ध है सत्तरवी लोक सभा का कारिकाल 16 जून 2024 को समाप्त होने वाला है आंदर प्रदेश, ओडिशा, अरुनाचल प्रदेश, सिक्किम के बिदान सभाओं का कारिकाल भी जून 2024 में खत्म होने वाला है जम्मू और कश्मीर में भी चुनाव होने है आम चुनाव में मुख्य मुकावला बीजेपी के निर्तित वाले अंडिया और कॉंग्रेस आम आदमी पार्टी सभा जैसे विपक्षी दलों के निर्तित वाले इंडिया गटबंधन से होगा पियम मोदी जहां बीजेपी के 370 और इंडिये के 400 सीटे जीतने का दावा कर रहे हैं तो वहीं विपक्षी दलों ने अपनी जीत के दावे किये हैं अब तक बीजेपी ने उमीदवारों की दो सूची जारी की है जिसमें कुल 260 केंडिडेट्स के नाम घुशित किये गए हैं उधर कॉंग्रेस भी अब तक दो लिस्ट जारी कर चुकी है पहली लिस्ट में 49 और दूसरी लिस्ट में 43 उमीदवारों के नामों का अईलान किया करते हुए 303 सीटे जीती थी जबकि कॉंग्रेस को 52 सीटों पर जीत मिली थी वीडियोडेस्क अमरुजाला.com